राधास्वामी सत्संग ब्यास की पुस्तक संत नामदेव की ओडियो रिकॉर्डिंग ओडियो कॉपिराइट 2022 राधास्वामी सत्संग ब्यास सर्वाधिकार सुरक्षत संत नामदेव लेखक जे आर पूरी वीके सेठी टी आर शंगारी प्रकाशक जे सी सेठी सेक्रेटरी राधास्वामी सत्संग ब्यास डेरा बाबा जैमल सिंग पंजाब कॉपिराइट 1989 दो हजार नो राधास्वामी सत्संग ब्यास सर्वाधिकार सुरक्षत पहला संस्क्रण उन्निस्सो अस्सी दस्मा संस्क्रण दो हजार नो विशे सूची प्रकाशक की ओर से जीवन, संदेश, संकलित रचनाएं प्रकाशक की ओर से बहुत समय पहले हुजूर महराज चरन सिंग जी की प्रेरणा से पूर्व के संत नामक पुस्तक माला का आरंब हुआ इस पुस्तक माला में जिन संतों महात्माओं के जीवन, उपदेश तथा वानी पर आधारित पुस्तके चपवाई गई हैं उनमें पल्टु साहिब, दादु साहिब, संत तुकाराम, गुरु नानक साहिब, गुरु अर्जन देव, गो स्वामी तुलसिदास, मीरा बाई, गुरु रविदास, संत दरिया, संत कबीर, स्वामी शिवद्याल सिंग, संत चरन्दास, साई बुले शा, हजरत सुल्तान ब संत नामदेव 1270 से 1350 के जीवन तथा उपदेश पर आधारित, वर्तमान रचना इस पुस्तक माला की ही महत्व पून कड़ी है। संत नामदेव का आगमन गुर्णानक साहिप से 200 वर्ष पूर्व हुआ। आप ना केवल मराठी भाषा के पहले संत कवी हैं, बलकि आपको निर्गुनवादी भक्ती काव्य के अग्रणी संत कवियों में भी सम्मान्निय स्थान प्राप्त है। गुरु अर्जन देव ने भारत के विभिन प्रांतों में समय समय पर हुए दूसरे बहुत सारे संतों भक्तों की भाती आपकी अद्वित्य वाणी को भी शिरी आदी ग्रंथ में सम्मिलित किया है। संत नाम देव की वाणी का भंडार बहुत विशाल है। आपकी पुस्तक हिंदी पदावली में 231 पद हैं तथा मराठी में 2337 हैं। संत नाम देव ने बहिर मुखी कर्मकांड को निरर्थक सिद करते हुए सद्गुर की समझाई युक्ती के अनुसार शब्द या नाम की अंतर्मुख आराधना का उपदेश दिया है। संतों को जंगम अत्वा चलते फिरते तीर्थ कहा गया है। संत नाम देव जी ने महराश्ट्र के इलावा बहुत से अन्य परांतों की यात्रा की। तथा आप पंजाब में गुर्दासपूर जिले के ग्राम घुमान में लंबे समय तक रहे। इस ग्राम में ही 1849 इस्वी में बाबा जैमल सिंग महराज का जन्म हुआ। जिनके नाम पर ब्यास नदी के दाएं किनारे पर डेरा बाबा जैमल सिंग स्थित है। बाबा जी को प्रारंभिक परमार्थी संसकार अपने गाउं में आने वाले प्रभु भक्तों से ही प्राप्थ हुए। राधा स्वामी सत्संग द्वारा नाम देव जी के जीवन तथा उपदेश पर आधारित पुस्तक का पहला संसकरण 1980 में छपवाया गया था। इसके बाद इसके और भी बहुत से संसकरण प्रकाशित हुए। कुछ समय से महसूस किया जा रहा था कि इस पुस्तक में संत नाम देव जी के जीवन तथा उपदेश से संबंधित जानकारी में व्रिद्धी की जानी चाहिए। इसलिए डॉक्टर टी आर शंगारी ने बहुत महनत तथा खोज के बाद संत नाम देव के जीवन तथा उपदेश से संबंधित बहुत सी जानकारी पुस्तक में संकलित की है। इसके साथ ही उनकी वाणी में से बहुत से हिंदी पद और मराठी अभंग यानी मराठी चंद भी इस पुस्तक में संकलित किये गए हैं। श्रोताओं की सुविधा को ध्यान में रखते हुए संत नाम देव के मराठी अभंगों का हिंदी रुपांतरन भी पुस्तक में शामिल किया गया है। आशा है कि इस से पुस्तक उपयोगी सिध होगी और श्रोतागण संत नाम देव के जीवन और उपदेश से और अधिक लाप प्राप्त कर सकेंगे। जेसी सेठी, सेक्रेटरी, राधास्वामी सत्संग ब्यास, डेरा बाबा जैमल सिंग, जिला अमरित सर, पंजाब